चलिए एक बड़ी खबर इस बीच मिल रही है भोपाल से जहाँ पर नोटा के विरोध में RSS उतर आया है और नोटा के पीछे RSS का तर्किये है कि नोटा किसी भी उमीदवार के पसंद ना होने का विकल्ब था लेकिन नोटा के चलते ही कई बार सबसे बदतर उमीदवार भी चुनाब जीते हैं ये तर्क नोटा के विरोध में उतरे RSS ने दिया है और इसको नोटा को वोट ना देने के लिए RSS अभियान भी चलाएगा तो ये बड़ी खबर है इस वक्त की भुपाल से दूसरे बहतर उमीदवारों को वोट देने के लिए जागरुकता अभियान RSS चलाएगा इसके लिए समाज को जागरुक करने की वाथ भी RSS त्वारा कही जारी है तो भुपाल से वक्त की बड़ी खबर जहां नोटा के विरोध में RSS अब मैदान में उतराया है और RSS का कहना है कि नोटा किसी भी उमीदवार के पसंद ना होने का एक अविकल्प रहता है लेकिन इसी के चलते कई बार सबसे बड़तर उमीदवार जो होते हैं वो भी चुनाब जीट जाते हैं तो जिसको लेकर समाज को जागरुक करने के बाद RSS कह रहा है और नोटा को वोट ना देने के लिए एक अभ्यान भी RSS त्वारा चलाया जाएगा आशिश मंगल सुनी है मरे साथ इस खबर पर और भी जादा जानकारी के लिए जुड़ गया है आशिश जी सबसे पहले तो ये समझना चाहेंगे थोड़ा सा कि नोटा की विरोध में RSS उतर आया है आखिर क्या कारण ऐसा पढ़ गया कि शायद और ये पहली बार होगा जब नोटा का विरोध करने की बात नहीं है लोग मतदाताओं को जागरू करने के लिए आहरास्टी स्वयम सेवत संग्र के द्वारा अभियान चलाया जाएगा संग्र के पुरू करदा अभिकारी असोख पांडे का साफ तोर पर कहना है कि नोटा का उपियोग करने से केवल जो मतदाता है वो अपने पसंद का उमिदवार उससे नहीं मिलता है तो फिर कम बहतर वाले प्रत्याशियों का चैन करना चाहिए जिससे मददान के अधिकार को सुनिश्चित कराया जा सके और साफ तोर पर संग्री के पदाधिकारी अशुक पंडे का साफ तोर पर कहना है कि नोटा के प्रयोग से एक लोगतंत्र में चुनाव होते हैं वो नहीं हो सकते और उचित प्रतिनी दिश्व भी नहीं मिल सकता है बिल्कुल मंगल आशिजी लेकिन यहां पर यह बात भी उड़ती है कि नोटा के विरोध में आरे से सी अभ्यान चला रहा है उनके यह कहना है कि हम लोगों को जागरू करेंगे लेकिन कई बार जो आम जनता होती है जो वोट देती है दो पार्टियों के उमीद्वार भी अगर खड़े होते हैं तो उनमें से उन्हें कोई पसंद नहीं होता जनता का ये तर्क होता है कि जो हमारे श्वेत्र में विकास करेंगे उनके लिए हम वोट देंगे लेकिन कई बार ऐसी सिती बन चाती ही कि उन्हें नोटा का बटन दवाना पड़ता है जब मतदाता को अपनी पसंद का उमिद्वार में ही मिलता है तो वो नोटा का उपयोग करता है और नोटा का उपयोग करके ये साबित कर देता है कि चिनावी रण में मौझूदा प्रत्याशियों में से उसके चेतर के हिसाब से कोई भी प्रत्याशी नहीं है इसलिए एहराद्वे चोयम सेवक संग का कहना है कि दोनों ही प्रत्याशियों में यह जितने भी प्रत्याशिय मेंनान में खड़े हैं उनमें यदि कोई पसंद का नहीं है तो फिर मददाता को अपना क्राइटरिया सुनिशित करना होगा कि कौन सा प्रत्याशिय उसके लिए गम जो बहतर हो सकता है तो उसमें कौन इनके अलावा और कौन बहतर हो सकता है मान लीजिए कि कोई प्रत्याशिय बिल्कुल पसंद नहीं है कोई प्रत्याशिय की पसंद का जो रेशो है वो कम है तो ऐसे में उन मौझूद प्रत्याशियों में सही टेहन करना चाहिए जिस से कोई पसंद नहीं है जी बलकुल आशीज जी लेकिन ये तो देखने वाली बात होगी कि आरेसेस इसको लेकर जागरुकता अभ्यान तो चला रहा है लेकिन जब इस चुनाव के रिजल्ट आएंगे तो उसमें नोटा का परसेंटेस कितना रहेगा ये देखने वाली बात हो कि उमीदवार की पसंद ना होने काई विकल्प रहता है लेकिन कई बार जब नोटा का बटन दबाया जाता है तो सबसे बदतर उमीदवार जो होते हैं वो भी चुनाव जीत चाते हैं